नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है, पेश एती नगस, मंगलवार दपहर सवा दो बजे, रासान की ग्यारा बड़ी खबरे प्रदेश में जो तना इंतजार मंत्री मंडल में फेर बदल और विसार का है, उतना ही बेसबरी से कॉंगर्स जिला अध्यक्षो की घोशना की भी प्रतिक्षा की जा रही है इस बीच एक सुची सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है, जिसमें संभावी जिला ध्यक्षो के नाम लिखे गए हैं सोशल मीडिया पर वाइरल सुची में हन्मानगड के संभावी तो जिला ध्यक्ष के रूप में नोहर के विधायक आमी चौचान, पूर्व जिला ध्यक्ष, सुरेंद्र दादरी, पूर्व उप्रमुख शबनम गोदारा तथा कृष्ण नहरा के नाम शामिल हैं। श्रीक गंगानगर कॉंगर्स जिला ध्यक्ष के लिए सादो शहर के विधायक जगदीश जांगिर, अंकुर मिगलाने, परमजी सिंग रंधावा का नाम इस सुची में हैं। अध्यक्ष के रूप में रादेशाम चोटिया, प्रतापुनिया, मगबूर मंडेलिया के नाम इस सुची में शामिल हैं। उद्यपु शहर में सुरेश श्रीमाली, पंकश शर्मा रासमन में हरी सिंग राठोर, दिनेश परमार भरतपुर में दिनेश सूपा, दिवान शेरगड, अधित्य शर्मा, जुंजुरू में दिनेश कुंडा, सुमन रायला, प्रवीन कटेवा, नागौर में हनमान राम ब पादरिस समाई वादुपुर में राम जिलाल जोशी, गोविन गुपता, शिवचरन बैर्वाम, बारा में भरतमारन, करंट सिंगरा ठोट, बुंदी में राकिश बोयत, सत्येश शर्मा, पाली में प्रकाश माली, शिशुपाल राचपुरोहित, सुमिय सिंग, पेमाराम, सिर्वी सिरोहि में, चंदन देवडा, राकिश, रावल, तथा जालोर में, डॉक्टर शमशेर अली, महवनलाल मेगवाल, हिरालाल बोहरा के नाम, संभावी जुला ध्यक्ष के रूप में लिए गए हैं, इसे प्रकार जैसल मेर में, जगदीश, बिस्सा, गोविन जोद्पुर देहात में, गीता बरबड, हीरालाल मेगवाल, कोटा देहात में, मनालाल गुर्जर, राम गुपाल बैर्वा, जोहलावार में, शॉलेंद्र यादव, विरेंद्र गुर्जर, दौसा में, राम जिलाल ओड, अजीस सिंग महुआ, राम निवास गोयल तथा कर जिला धक्ष के रूप में, सुशील शर्मा, प्रेम सिंग माली, नरेंद्र बैंसला के नाम सामने आये हैं जैपुर के मरलीपुरा इलाके में, साइबर ठकों ने फोन पर बज़र्ग महिला को सिम कार्ड की के वाई सी अपडेट कराने का जहांसा देकर, मुबाइल टीम वीवर एप डाउनलोड करवाई, और उनके खाते से 4,08,000 पर के ओनलाइन ठकी करने का मामला सामने आया है इस समद में पिडिता मुरलीपुरा स्कीम की नीता सक्सिना ने रविवार को मुरलीपुरा ठाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई, बिज़री चोरी करने पर डिसकॉम की लगाय जाने वाली जुर्माना राशी समय पर जमाना ही करने वाले 16 लोगों के खिलाफ विदिचोरी नीरोधक ठाने में FIR दरज कराई गई है, ऐसी अजमातु ने बताया कि प्रबंध निदेशक जोदपूर के निर्देशानु सा चुलाए जाने वाले 17 जुआच अभियान में विदिचोरी के मामलों में जुर्माना राशी का निर्धारित कर नोटिस दिया जाता है COVID-19 के चलते पिछले देड़ साल से स्कूल बंध है, रास्थान में स्कूल कफ खुलेंगे, इसको लेकर भी फिलहाल कोई निने नहीं हो पाया है स्कूल में बच्चे पढ़ाई के साथ साथ अधर एक्टिविटी में भी एक्टिव रहते हैं, लेकिन पिछले देड़ साल से घर पर रहने के कारण वो सब एक्टिविटी या पूरी तरह से बंध है लंबे समय से स्कूली बच्चों के ओनलाइन का ख्शा ही चल रही है महपार ने कहा कि बारिश से सडकों पर हुए गढ़्धे भरवाने के लिए अधिश्वासी अभ्यानता को निर्देश दे दिये हैं आटियो आफिस में लगडाउन की वज़े से पिछले दो माह में पैंडिंग चल रहे है ड्राइविंग लाइसेंस दुपहिया वेचोपहिया वाहनों का हस्तान तरन आर्सी रेनियूवल डुप्लिकित रजिस्टिशन जारी करना बाहरी राज्यों से आई हुए अन्य वाह सवाल के दो अलग-अलग उत्तर मानने का मामला सामने आया है बोर्ड ने अल्डिसी भरती में विद्ध परियोजना को लेकर एक सवाल पूछा था इस तरह का सवाल जेएन सिविल डिपलोमा भरती में भी पूछ लिया गया दोनों ही भरतियों में जवाब अलग-अलग होन दोखा दड़ी का मामला भांक रोटा थाने में दर्च कुराया है इसमें आरप लगाया है कि कैप कमपनी ने पहले तो ड्राइवरों में पैंफलेट बांटे की अब ड्राइवर से कार मालिक बनी है इसके बाद आग्रिमेंट कर कार दिलवा दी रोजाना 1110 रुपे कार की क लिए लोगडाउन में कमपनी का दिकारियों ने गाड़ी बाड़े में खड़ी करवा ली और अपने लाम करने चा रहे हैं राधिसरकार पतापगड में क्रिशी उपज मंडी समीती के मुख्य मंडी प्रांगन का विस्तार करेगी इसके लिए मंडी प्रांगन के पास 2.11 हेक्टेर भूमी अवाप्त की जाएगी सेम शोगेलोद ने भूमी अर्जन के प्रस्ताव का अनुमोदन और अधिसूचना के प्रकॉशन की स्विक्रती दी है मंडी प्रांगन के विस्तार के लिए 5 भूखंडों की अवाप्ती की जानी है जिसके लिए संभावित मुआवजाराशी 5.42 लाग होगी हाइकोट ने एसाई भरती 2016 की कट आफ में आने के बाद भी अयोगे ठहराय प्रार्थी अभियर्थी का दुबारा मेडिकल करवाने का निर्देश देते हुए ग्रह सचीव डीजी पी और आर्पी सचीव सहित अन्य से जवाब मांगा है अधालत ने ये निर्देश दलाराम की याचिका पर दिया है, याचिका कर्ता ने अपनी उचाई को लेकर आयोगे ठहराने को गलत बताया था लेकिन अभी प्रदेश के प्रावेट कॉलेजों में B.A. L.L.B. में चात्रों को अड्मिशन के लिए इंतिजार करना पड़ सकता है क्योंकि डॉक्टर भीमराव अंबेट का लॉय उनिवस्टी ने कॉलेजों से साफ कह दिया है कि अगस्त में संबदता लेने के बाद ही वे अड्मिशन शुरू कर सकते है इससे पहले अफिलियेशन प्रक्रिया साल भर चलती रहती थी तो फिलार इस फिलेटिन में इतना ही फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ SBT News के और भी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें